तो सी एम ए ब्रांड ने कैसे आपका काट लिया वो मैंने एक ऑलरेडी वीडियो में बताया है, तो वो वाला वीडियो आप बाद में जाकर देख लेना। लेकिन उससे पहले नथिंग भी अभी वैसे ही कर रहा है जैसे बाकी के ब्रांड्स कर रहे हैं, मतलब वो भी अभी वैसे ही स्मार्टफोन लॉन्च करे अपने उसी सीरीज़ में, समझो रेडमी हो गया या फिर रियलमी हो गया या फिर कोई भी दूसरा ब्रांड, वो अपने वही स्मार्टफोन्स जैसे कि उनकी सीरीज़ रहती है, समझो रेडमी नोट सीरीज़ हो गई या फिर रियलमी की जो सीरीज़ रहती है रियलमी इलेवन ट्वेल्व थर्टीन वो वाली सीरीज़, तो काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स वो ऐसे निकालते हैं कि आपको हर साल सेम स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाते हैं, बस कुछ एक दो चीज़ें चेंज करने को मिलती है। तो अभी मुझे लगता है नथिंग भी ये करने वाला है, क्योंकि नथिंग ब्रांड इसको हम लोग एकदम बढ़िया तरीके से जानते थे और ये ब्रांड हमेशा इनोवेशंस पर ध्यान देता था और हमेशा नई नई चीज़ें मार्केट में लाने के लिए जाना जाता था। लेकिन उन्होंने इस बार भी जो बाकी ब्रांड्स कर रहे वैसे ही किया, उन्होंने सेम जो nothing phone 2a उन्होंने अभी हाल ही में ही लॉन्च किया था उसी का वर्जन लॉन्च किया है nothing phone 2a plus, जो ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है और कुछ भी चेंज नहीं हुआ है ज़्यादा, बस दो तीन चीज़ें चेंज की और बाकी बिल्कुल वैसे के वैसा स्मार्टफोन उन्होंने लॉन्च कर दिया है। तो पता नहीं मुझे नथिंग क्या कर रहा है या फिर उनका जो सी एम ए ब्रांड है वो क्या कर रहा है। शायद से मुझे लगता है मार्केट स्टडी कर रहे हैं, लेकिन ऐसे स्टडी करने से मार्केट बिल्कुल भी नहीं चलेगा। ऑलरेडी ऐसे ब्रांड्स हैं जो इतनी प्राइस में और भी ज़्यादा बढ़िया स्पेसिफिकेशन देते हैं, बढ़िया अपने स्मार्टफोन्स पर काम करते हैं। नथिंग भी उनमें से एक बढ़िया ब्रांड है, लेकिन अभी पता नहीं शायद से उनका डाउनफॉल भी हो सकता है इन्हीं चीज़ों की वजह से। तो nothing phone 2a जो प्लस है मुझे तो लगा था बहुत ज़बरदस्त होगा और nothing phone 2a का एक बढ़िया और बेटर वर्जन होगा और प्राइसिंग भी काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव होगी, लेकिन बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आपको उल्टा ये smartphone nothing phone 2a plus nothing phone 2a से बहुत ज़्यादा सिमिलर मिल जाता है, बस इसमें जो सेल्फी है वो उन्होंने इम्प्रूव की है, बाकी रेयर कैमरा एकदम सेम है, डिस्प्ले एकदम सेम है, क्वालिटी डिस्प्ले की वो सेम है, इसमें जो ओएस आता है नथिंग ओएस वो भी एकदम सेम है, नथिंग ओएस 2.6। बाकी तीन और चार साल तक आपको अपडेट्स दोनों ही स्मार्टफोन्स में मिलते हैं। L P D D R four X RAM दोनों ही स्मार्टफोन्स में है, U F S two point two storage दोनों ही स्मार्टफोन्स में है। बस यहाँ पर एक चिपसेट और एक कैमरा सेटअप, यही दो चीज़ों में उन्होंने थोड़ा सा इंप्रूवमेंट किया है। तो चिपसेट जो है उन्होंने मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7350 प्रो ये चिपसेट लगाया है और आपको nothing phone 2a में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7200 चिपसेट मिल जाता है। अभी फ़र्क क्या है आप यही सोच रहे होंगे, फ़र्क बस इतना है कि आपको जो 7350 चिपसेट है उसमें आपको गीगाहर्ट्ज़ ज़्यादा मिलते हैं as compare to nothing phone 2a और बाकी 10% ज़्यादा सीपीयू एफिशिएंसी देखने को मिल जाती है। बाकी कुछ भी फ़र्क नहीं है, गेमिंग एकदम सेम होती है और थोड़ा सा एंटूटू स्कोर ज़्यादा है, इसके अलावा ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है, लेकिन काम वो सेम करता है जैसे मीडियाटेक डायमेंसिटी 2000 चिपसेट है, तो इसमें भी कोई फ़र्क ज़्यादा नहीं है। और सेल्फी जो है उन लोग ने मेगापिक्सल बढ़ाया है, पहले 32 मिलता था लेकिन अभी 50 मेगापिक्सल्स मिलते हैं और 4K video recording 30 frames per second मिल जाता है सेल्फी में। और वहाँ पर nothing phone 2a में आपको 1080 60 फ्रेम्स पर सेकंड मिल जाता है। तो यहाँ पर भी बहुत सारे यूट्यूबर्स का कहना है, जो भी मैंने टेक रिव्यूज़ या फिर जो भी वेबसाइट्स पर मैंने पढ़ा है कि कैमरा सेटअप सेल्फी में एकदम सेम है, कुछ ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है। उल्टा ये जो nothing phone 2a plus है वो nothing phone 2a की तरह क्वालिटी भी उतनी लेवल की नहीं प्रोवाइड करता है जितना वो स्मार्टफोन करता है। तो ये चीज़ें उन्होंने चेंज की। इसके अलावा बैटरी भी आपको सेम मिलती है। 50 वाट का फास्ट चार्जर ये स्मार्टफोन को सपोर्ट करेगा और nothing phone 2a 45 वाट के चार्जर को सपोर्ट करता था। तो ये भी आपको अलग से खरीदना पड़ेगा, ये भी मैंने चीज़ क्लियर कर दी है मैंने पिछले वाले वीडियोस में। और क्या ही बताऊँ आपको, सब कुछ सेम टू सेम है, एकदम डिट्टो कॉपी है। और मुझे नहीं लगता है कि इस स्मार्टफोन की ज़रूरत थी, उल्टा वो लोग अभी और ज़्यादा स्टडी करते मार्केट और जो भी उन्होंने स्मार्टफोन लॉन्च किए जैसे कि सी एम एफ हो गया या फिर नथिंग के two A, nothing phone two या फिर nothing phone वन, तो उनको स्टडी करके एक अच्छा सा nothing phone 3 लॉन्च कर देते, उसमें कुछ इनोवेशंस करते, थोड़ा टाइम लेते तो चल जाता। लेकिन मुझे तो लगता है कि टू ए प्लस जो भी उन्होंने लॉन्च किया है अभी उसका कोई यूज़ नहीं है, क्योंकि लोग ऑलरेडी टू ए खरीद चुके हैं। और मुझे नहीं लगता कि अगर आपके पास टू ए है तो आपको टू ए प्लस खरीदना चाहिए, क्योंकि टू ए जो है nothing phone 2a वो आपको ट्वेंटी फोर थाउजेंड का मिल जाता है, eight G B RAM one twenty eight G B variant. लेकिन अगर मैं nothing phone two A plus की बात करूँ तो वो आपको eight G B RAM two fifty six G B से स्टार्ट होता है और इसकी प्राइस है ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़, जो बहुत ज़्यादा होता है। इस प्राइस में आपको और भी ब्रांड्स बढ़िया स्मार्टफोन प्रोवाइड करके देते हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि आपको ये स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, उससे अच्छा आप nothing phone 2a ही लेना। और इसका हायर वेरिएंट भी आता है बारह जी बी रैम का, two fifty six G B storage, वो तो कुछ तीस हज़ार तक जाता है। वैसे ऑफर वगैरह मिलते हैं आपको, लेकिन नॉर्मली अगर स्मार्टफोन खरीदने जाए तो ये उसकी ओरिजिनल प्राइस है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ और ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़। तो आप लोग सोचना कि आपको ये स्मार्टफोन खरीदना है नहीं, मुझे तो नहीं लगता है कि आपको ये स्मार्टफोन खरीदना चाहिए, क्योंकि nothing phone 2a ही अच्छा है। मुझे तो नहीं लगता है कि ये स्मार्टफोन एक बढ़िया अपग्रेड है अपने nothing phone 2a का। तो उन्होंने इतना ज़्यादा हाइप बनाया और बाद में लोगों को क्या मिला, घंटा। आपके क्या ख्याल आते हैं कमेंट सेक्शन में बता देना। उससे पहले ये वाले वीडियो ज़रूर देखना, इनमें मैंने बहुत सारी चीज़ें एक्सप्लेन की है। मैं आपको वही मिलता हूँ, बाय। चलो।